नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari मीडिया। देश के करोड़ों आउटलेट्स और दुकानों में इस्तेमाल होने वाला paytm को लेकर पिछले कुछ दिनों से कई तरह की खबरें सामने आ रही हैं। आरबीआई की तरफ से paytm payment bank पर रोक लगाने का भी फैसला दिया गया, जिसके बाद कंपनी को कई तरह के बदलाव भी करने पड़े। paytm payment bank को फास्टैग प्रोवाइडर्स की लिस्ट से भी हटा दिया गया। इसके साथ ही अब 15 मार्च के बाद paytm वाला फास्टैग काम करना बंद कर देगा। अब जो लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं उनके मन में कई तरीके के सवाल हैं। अब लोग ये पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे paytm फास्टैग को दूसरे बैंक से पोर्ट करा सकते हैं। दरअसल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से फास्टैग के लिए जिन 32 बैंकों की लिस्ट जारी की गई थी उसमें paytm payment bank का नाम शामिल नहीं है, यानी आपको किसी भी हाल में अपना फास्टैग बदलना ही पड़ेगा। इसके लिए आपको सबसे पहले फास्टैग बदलने के लिए रिक्वेस्ट डालनी होगी। फास्टैग paytm पोर्टल पर लॉगिन करने के बाद आपको वहां हेल्प का ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद वहां आपको फास्टैग बंद करने का ऑप्शन भी दिखेगा, उस पर भी आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपका फास्टैग paytm बैंक बंद हो जाएगा। अब paytm payment bank के लिए आपको फास्टैग बंद कराने के बाद पोर्टिंग का प्रोसेस भी शुरू करना होगा। आप किसी भी दूसरे बैंक के कस्टमर केयर से संपर्क कर कर इसकी जानकारी ले सकते हैं। इसके साथ ही जैसे आप सभी को बता दें कि जैसे आपकी सिम पोर्ट होती है, ठीक उसी तरह आपका फास्टैग भी पोर्ट हो जाएगा। ऐसा करने के बाद आप बिना किसी झंझट के फास्टैग का इस्तेमाल भी कर पाएंगे और टोल पर आपको दुगना पैसा भी नहीं भरना होगा। paytm को लेकर कई तरीके के सवाल लोगों के मन में अभी भी बने हुए हैं, जिनका जवाब आरबीआई ने दिया है, लेकिन सभी क्यूआर और यूपीआई पेमेंट जारी रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari मीडिया के साथ।